There are many men in the Bible God used mightily,
Bible में ऐसे बहुत से पुरुष हैं जिसका परमेश्वर ने सामर्थ्य उपयोग किया,
but very less we talk about women, how God used them.
लेकिन हम बहुत कम चर्चा करते हैं कि परमेश्वर ने स्त्रियों का कैसे उपयोग किया है।
As God used men in the Bible, God also used women in the Bible.
जैसे परमेश्वर ने बाइबल में पुरुषों का उपयोग किया, वैसे स्त्रियों का भी उपयोग किया है।
The woman was gifted by God and used in the ministry.
स्त्रियां परमेश्वर के द्वारा वरदान पाई हुई थी और सेवकाई में उनका उपयोग किया गया।
So we will see some women in the Bible, how God used them.
आज हम बाइबल में से कुछ स्त्रियों को देखेंगे कि परमेश्वर ने उनका कैसे उपयोग किया है।
First one, Anna.
उनमें से एक थी हन्ना।
She was a widow.
वो एक विधवा थी।
After her marriage, seven years, her husband was alive.
उसके विवाह के बाद सात साल तक उसका पति जीवित था।
After that, husband died.
उसके बाद में उसका पति मर गया और वो अकेली रह गई,
She was left alone. But she never felt she is alone.
लेकिन उसने कभी महसूस नहीं किया कि वो अकेली है।
She was looking unto God, praying to God.
वो परमेश्वर की ओर देख रही थी, परमेश्वर से प्रार्थना कर रही थी।
And she was continued in prayer life,
वो प्रार्थना के जीवन में निरंतर बनी रही,
serving God's temple.
परमेश्वर के भवन में सेवा करती रही।
In fasting and prayers, 84 years she lived.
उपवास और प्रार्थना करते हुए चौरासी साल तक वो वहां पर रही।
84 years without husband.
पति के बिना चौरासी साल तक वो रही।
She never said, I am alone.
उसने कभी नहीं कहा कि मैं अकेली हूं।
She never said, I don't have anybody.
उसने कभी नहीं कहा कि मेरे साथ कोई नहीं है।
She faced many problems, but she never thought to end up her life.
उसने बहुत सी समस्याओं का सामना किया, लेकिन जीवन खत्म करने के बारे में कभी नहीं सोचा।
Maybe people mocked at her.
शायद लोग उसका मजाक उड़ा रहे होंगे।
Some people insulted her.
शायद कुछ लोगों ने उसका अपमान किया होगा।
Some man was trying to abuse her.
कुछ लोग शायद उससे बुरा व्यवहार करना चाहते होंगे।
Some people were saying, You are young, why are you not getting married?
कुछ लोग ये कह रहे होंगे कि तुम तो जवान हो, तुम अभी दूसरी शादी क्यों नहीं कर लेती हो।
Among so much discouragement
इतनी सारी निराशाओं के बीच में, निराशाओं के बीच, टूटेपन में పరిస్థితిలో उसने परमेश्वर की ओर देखा और वो प्रार्थना करने लगी।
and disappointment, in brokenness, she looked unto God. When she started praying, God gave her confidence,
परमेश्वर ने उसे भरोसा दिया, हियाव दिया, हर्ष दिया, विश्वास योग्यता दी
boldness, cheerfulness, faithfulness. And finally, God gave her a gift of prophecy.
और फिर आखिरकार परमेश्वर ने उसे भविष्यवाणी का वरदान दिया।
When Jesus born, she is the first woman who prophesied about Jesus.
जब यीशु का जन्म हुआ तो वो पहली स्त्री थी जिसने यीशु के बारे में भविष्यवाणी की थी।
Mother Mary and uh, Joseph were bringing Jesus into the temple.
जब यूसुफ और यीशु की माता मरियम उसे भवन में लेकर आ रहे थे, वहाँ पर यह हन्ना नाम की स्त्री थी।
She is the woman over there. She prophesied.
उसने भविष्यवाणी की।
God used her mightily.
परमेश्वर ने उसका उपयोग किया।
We can also see another woman,
हम एक और स्त्री को देख सकते हैं, पतरस की सास।
Peter's mother-in-law. Peter got married and his wife's mother is there.
पतरस की शादी हुई थी और उसकी पत्नी की माँ वहाँ पर थी।
Luke chapter 4, verse 38 to 39.
लूका अध्याय चार वचन अड़तीस से उनचालीस।
She was uh, suffering with the fever.
उसे ज्वर हुआ था, बुखार हुआ था और यीशु ने जाकर उसे छू लिया।
When Jesus went and touched her, Bible says immediately fever left her
बाइबल कहती है तुरंत उसका ज्वर उतर गया
and she received power from God.
చెప్తుంది.
और उसने परमेश्वर से सामर्थ्य प्राप्त की और वो सेवा करने लग गई।
She started serving. Luke chapter 4, verse 39, and he stood over her and rebuked the fever. He rebuked the fever
यीशु ने उसके निकट खड़े होकर ज्वर को डांटा और ज्वर उतर गया और ज्वर उतर गया
and it left her. And immediately she arose and ministered unto them. So God gave her a gift to minister God's children, minister God's servants.
और वो तुरंत उठकर उनकी सेवा टहल करने लगी। परमेश्वर ने अपने दासों की सेवा करने के लिए उसे वरदान दिया, अनुग्रह दिया।
See, God raised many women in the Bible and gifted them with the different kinds of gifts and used them in the ministry.
परमेश्वर ने बाइबल में बहुत सी स्त्रियों को ऊँचा उठाया, उन्हें वरदान दिया और सेवकाई के लिए उपयोग किया
And she got a gift ministering others.
और इससे वरदान मिला कि दूसरों की ये सेवा करे।
You can also see another woman,
हम एक और स्त्री को देख सकते हैं।
Samaritan woman.
ये तो सामरी स्त्री थी।
John chapter 4, verse 28 to 30.
यूहन्ना अध्याय चार वचन अट्ठाईस से वचन तीस तक
God gave her a gift of exhortation and she went and encouraged everyone to come to Jesus and see who touched me, who saved me, who changed my life. He can also change your life.
परमेश्वर ने इसे प्रोत्साहित करने का वरदान दिया। वो जाकर सब लोगों को प्रोत्साहित करने लगी कि आकर उस यीशु को देखो जिसने मेरा जीवन बदल दिया है, वो तुम्हारे जीवन को भी बदल सकता है, ऐसे उसने कहा।
We can also see another woman,
हम एक और स्त्री को देखते हैं, प्रिसिल्ला।
Priscilla. Gift of teaching. God gave her a gift of teaching. Acts chapter 18, verse 24 to 28. She was gifted with the gift of teaching.
प्रेरितों के काम अध्याय अठारह वचन चौबीस से अट्ठाईस ये कहता है कि परमेश्वर ने इसे शिक्षा देने का वरदान दिया।
Wonderfully, God gave her a teaching gift.
परमेश्वर ने अद्भुत रीति से उसे सिखाने का वरदान दिया।
Tarvata, Luke chapter 21, verse 2 to 4. She was a woman of giving.
लूका अध्याय इक्कीस वचन दो से चार, ये दो दमड़ी देने वाली विधवा।
Many people are saying, You don't have anything. Why are you giving to God?
बहुत से लोग कह रहे थे तुम्हारे पास तो कुछ भी नहीं, तुम परमेश्वर को क्यों दे रही हो?
Maybe those pastors will use for themselves.
शायद ये पास्टर अपने लिए इसका उपयोग करेंगे।
But she was dare enough. She said, whatever I have, I want to give for God's ministry.
लेकिन उसने बड़े हिम्मत से वहां पर कहा कि मेरे पास जो कुछ भी है मैं सेवा के लिए परमेश्वर को दे देना चाहती हूं।
It is the command of God. Everyone should give.
ये तो परमेश्वर की आज्ञा है कि सभी को देना चाहिए।
Before we give, God gave us life, oxygen to live, and sunlight to use, earth to work. Everything God gave us. It's not ours. Everything it is in our hands is belong to God. God gave us.
इसके पहले कि हम परमेश्वर को दे, परमेश्वर ने हमें सब कुछ दिया है। श्वास लेने के लिए हवा दी है और सूरज की रोशनी दी है। ये सब कुछ हमारा नहीं, परमेश्वर का ही है।
With the what health you are working, that health was given by God.
आप जिस तंदुरुस्ती में काम कर रहे हैं, ये तंदुरुस्ती परमेश्वर ने दी है।
Power in your hands, power in your legs were given by God.
आपके हाथों और पैरों में जो शक्ति है वो परमेश्वर ने दी है।
Don't think only food power is working.
ये मत सोचिए कि भोजन की शक्ति से काम कर रहे हैं।
There are many people are having good food, but their hands are not working.
बहुत से लोग अच्छा भोजन करते हैं लेकिन उनके हाथ काम नहीं करते हैं, उनके पैर काम नहीं करते हैं।
Their legs are not working. Don't think everything is your power. God is giving you power.
आप ये मत सोचिए सब आपकी शक्ति में है, परमेश्वर आपको शक्ति देता है।
Luke chapter 21, verse 1 to 4, Jesus is standing in front of the offering box.
लूका अध्याय 21 वचन 1 से 4 में यीशु यहां पर भेंट के पात्र के सामने खड़ा था।
So when you come to church, when we are giving offering, what we should think?
जब हम चर्च में आते हैं, अपनी भेंट देते हैं, तो हमें क्या सोचना चाहिए?
We should also think that Jesus is standing in front of the offering box.
हमें यह सोचना है कि यीशु यहां पर भेंट के पात्र के सामने में खड़ा है।
We should not think that who will eat this money, who will take away this money.
हमें यह नहीं सोचना है कि कौन इस पैसों से खाएगा और कौन इसे ले जाएगा।
That's not your business.
वो आपका काम नहीं है।
If the servant of God does something wrong, he has to give account to God.
अगर परमेश्वर के दास उससे कुछ गलत करते हैं तो उन्हें परमेश्वर को लेखा देना होगा।
The ministers did something wrong, they have to pay account to God.
अगर सेवक कुछ गलत करते हैं तो परमेश्वर के सामने उन्हें लेखा देना होगा।
That's none of your business.
वो आपका काम नहीं है।
Our business is to what God said, let us obey.
हमारा काम यह है जो परमेश्वर ने कहा उसे करते जाएं।
But when we give to God, it's belong to God.
लेकिन जब हम परमेश्वर को देते हैं, परमेश्वर को देते हैं,
Let God is the in charge over it.
तो परमेश्वर उसका अधिकारी होता है। उसके बाद में deborah, deborah न्यायियों की किताब अध्याय 4 वचन 4 से 14 में हम इसके बारे में देखते हैं। परमेश्वर ने इसे बहुत आशीष दी और ये न्यायी हो गई। उसके बाद में नासरत की मरियम,
Gift of wisdom.
बुद्धि का वरदान,
ఆమె జీవించిన దేవుని ఫేవర్ పొందుకున్నది.
परमेश्वर की कृपा उसके ऊपर में आई। फिर उसके बाद में अबीगैल, पहला शमूएल अध्याय 25 वचन 2 से 42 में हम इसके बारे में देख सकते हैं।
అబిగైల్, అబిగైల్ మనకు కనిపిస్తుంది.
परखने का वरदान।
దాని తర్వాత మరొక స్త్రీ.
फिर स्त्रियों में अगली है फिलिपुस की बेटियां, ये तो पवित्र आत्मा से भरे हुए थे।
తర్వాత మాట చూద్దాం. మగ్దలేని మరియ.
और फिर मरियम मगदलिनी। यीशु मसीह का पुनरुत्थान क्या ये छोटी बात थी या बड़ी बात थी?
ఈ వార్త ఎవరి ద్వారా పంపించాడో తెలుసా? యేసయ్య పురుషుల ద్వారా కాదు.
पुनरुत्थान की खबर स्त्रियों के द्वारा फैलाई गई। किसके द्वारा? मरियम मगदलिनी के द्वारा।
కనుక ఎక్కువ మంది స్త్రీలు సంఘాల్లో ప్రార్థన చేస్తూ ఉంటారు, మొరపెడుతూ ఉంటారు, కన్నీళ్లు ప్రార్థన చేస్తూ ఉంటారు. దేవుడు ఆ వరం ఇచ్చాడు వాళ్ళకి. మగ్దలేని మరియకు దేవుడు అప్పగించాడు.
ఆ తర్వాత మరొక వ్యక్తి మనకు కనిపిస్తారు.
और फिर मार्था, बाइबल मार्था के बारे में बताती है कि ये पहुनाई करने वाली थी। हम इसके बारे में पढ़ सकते हैं लूका अध्याय 10 वचन 41 और 42 में इसके बारे में पढ़ सकते हैं। यूहन्ना अध्याय 12 वचन 1 और 2 में भी। और फिर मिरियम यानी निर्गमन अध्याय 1 वचन 15 में। मिरियम की एक तो बहुत ही विशेषता थी, बोलने का वरदान।
ఆ తర్వాత మరొక వ్యక్తి మనకు కనిపిస్తారు.
और फिर उसके बाद में है शूनेमीन स्त्री, दूसरा राजा अध्याय 4 वचन 8 इसके बारे में कहता है। वो परमेश्वर के दास एलीशा की सेवा करती थी, उसकी हमेशा मदद किया करती थी।
ప్రార్థన చేసుకుందాం. ప్రభా, నీవు ఏర్పరిచిన బిడ్డలం ప్రభా. Yes Lord, we are created by you God.
हाँ प्रभु, तूने ही हमें बनाया है।
We honor you, we praise you God.
हम तेरा आदर करते हैं, तेरी स्तुति करते हैं।
Lord, you have called us, you have separated us, you are allowing us to do the work of God.
प्रभु, तूने हमें बुलाया है, हमें अलग किया है और अपने काम के लिए तूने हमें अभिषेक दिया है।
Lord, whether it may be a woman or man that's called by God, separated by God, we should honor them, Lord.
प्रभु, हम ऐसे स्त्री और पुरुष हैं जिन्हें परमेश्वर ने बुलाया है, परमेश्वर ने अलग किया है और इसलिए उनका हमें आदर करना है।
Lord, touch me.
प्रभु मुझे छू ले, प्रभु मेरा अभिषेक कर, मुझे अपनी महिमा के लिए उपयोग कर, हमारे लोगों को छू ले प्रभु।
Lord, anoint me. Use me for your glory, Lord. Touch our people, Father God. Teach us to obey your word.
हमें मदद करके हम तेरे वचन की आज्ञा माने, हम तेरे वचन का आदर करें प्रभु।
Teach us to honor your word, Lord. We love you, we love you, Jesus.
हम तुझसे प्रेम करते हैं यीशु, हम तेरी सेवा करना चाहते हैं प्रभु।
We will serve you, Lord, my God. Thy will be done, thy name be glorified.
तेरी इच्छा पूरी हो, तेरा नाम महिमा पाए।
Lord, teach us to respect women and men.
प्रभु हमें सिखा कि हम स्त्री और पुरुषों का आदर कर सके।
Teach us to respect all the men of God and women of God.
परमेश्वर के सारे दास और दासियों का आदर करना हमें सिखा प्रभु।
We should never look at them as a woman or man, but they are God's people, God's servants.
हमें उन्हें स्त्री या पुरुष के रूप में नहीं देखना है, लेकिन ये तो परमेश्वर के सेवक है, परमेश्वर के जन हैं।
We should not hate anybody because of the outward appearance.
हम केवल बाहर के रूप को देखकर किसी से नफरत करने वाले न बने।
We should not hate or anyone on looking at their face, Lord.
हमें किसी के चेहरे को देखकर उनसे नफरत नहीं करनी है प्रभु, हमें उनसे द्वेष नहीं करना है।
Come on, everybody pray. Let me never judge anybody.
प्रार्थना कीजिए कि कभी मैं किसी का न्याय न करूं।
Father, let me never slip a word against anyone.
प्रभु, मैं किसी के विरुद्ध में एक शब्द भी न बोलूं।
Let me not criticize, let me not abuse anyone.
प्रभु मुझे मदद कर कि मैं किसी की निंदा न करूं और किसी के ऊपर दोष न लगाऊं।
Teach me to honor others, Lord.
दूसरों का आदर करना मुझे सिखा प्रभु।
We exalt you.
हम तुझे ऊंचा उठाते हैं।
Teach me to worship you and honor you.
हमें सिखा प्रभु कि हम तेरी आराधना करें, तेरा आदर करते चले जाएं।
We exalt you, Jesus.
यीशु हम तुझे ऊंचा उठाते हैं।
Praise you, Jesus.
यीशु तेरी स्तुति करते हैं।
Heal every wound in their hearts,
इनके दिलों के हर एक जख्म को चंगाई दे,
every wound in their mind,
इनके मन के हर एक जख्म को चंगाई दे प्रभु।
every wound in the physical body.
इनके शरीर में जो भी जख्म है उन सभी जख्मों से चंगाई दे प्रभु।
Bless the mothers and fathers and sisters and brothers, Lord.
माता पिता, भाइयों और बहनों को प्रभु तू इसी समय स्पर्श कर ले, उन्हें चंगाई दे प्रभु।
Everyone be touched by the power of the Holy Spirit.
हर एक व्यक्ति पवित्र आत्मा की सामर्थ के द्वारा स्पर्श प्राप्त कर।
Be filled with the power In the name of Jesus.
सामर्थ्य से भर जाए प्रभु यीशु मसीह के नाम में।
Receive in the name of Jesus.
यीशु मसीह के नाम में से ले ले।
Thank you, my Lord.
धन्यवाद मेरे प्रभु, धन्यवाद मेरे यीशु।
Thank you, my Jesus. Amen.
आमेन।
आपके साथ एक छोटा सा शब्द। आप इस कार्यक्रम के द्वारा आशीष जरूर हुए होंगे। यदि आप कई लोगों के लाभ के लिए इस प्रोग्राम को स्पॉन्सर करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर क्यूआर कोड को स्कैन करें। हमारा गूगल नंबर 9912490945, हमारा फ़ोनपे और पेटीएम नंबर 7799934576, हमारा पेटीएम नंबर 9393004572। हमारे विवरण के अनुसार स्पॉन्सरशिप भेजने के लिए आप हमारे पते पर अपने चेक और डीडीज भी भेज सकते हैं।
मेरा नाम पद्मा है। शनिवार की उपवास प्रार्थना में मैं यहाँ पर आती थी। जब स्टीफन पॉल पास्टर जी, जिसका खुद का घर नहीं है, उनके लिए प्रार्थना कर रहे थे और ऐसे ही प्रेयर स्टेडियम के लिए निर्णय लीजिए कहा, तो हमने प्रेयर स्टेडियम के लिए दान देने का निर्णय लिया। घर न होने के कारण बहुत दुख होता था, किराया देने के लिए भी बहुत कष्ट होता था। क्या फिर ऐसी स्थिति में घर खरीद सकते थे? लेकिन हमारे पास पैसे भी नहीं थे। पास्टर जी के प्रार्थना करने के बाद हमने 60 गज का घर खरीदा है, इसलिए प्रेयर स्टेडियम के लिए दान देने आई हूँ। खुद का घर खरीदूंगी कभी भी नहीं सोचा था। लाइफ चेंजिंग सेंटर में आने के बाद हमारा जीवन सच में बदल गया। मेरा नाम लक्ष्मी है। मैं गिर गई थी। गिरने के कारण मेरा होठ कट गया था। हॉस्पिटल को लेके गए तो वहाँ डॉक्टर ने कहा कि ये होठ जुड़ेगा नहीं। मैंने ऑइंटमेंट भी लगाई, फिर भी नहीं जुड़ा। प्रार्थना किया हुआ प्रार्थना का तेल 2 दिन लगाया तो तीसरे दिन तक होठ जुड़ गए। परमेश्वर की महिमा हो।
तीन साल पहले मैं कुछ आवाज को सुना, पीछे मुड़कर देखा तो वहां पर कोई नहीं थे। इस प्रकार की आवाज मैं बार बार सुनता था और नरक जैसा मेरा हालत बन गया। मैं किसी से बता नहीं पा रहा था, यहाँ तक कि मैं आत्महत्या के लिए तैयार हो गया। मैंने कई सारे दवाई को इस्तेमाल किया, पर इसमें से भी कोई फायदा नहीं हुआ। मुझे लग रहा था कि मेरे दुश्मन मेरे बारे में बात कर रहे हैं और मेरे हाथ में जो भी कुछ होता था मैं उसको फेंक देता था। मैं मेरे पड़ोसियों से झगड़ा करता था, मेरे पिता माताओं के साथ बात नहीं कर रहा, कर रहा था। इस प्रकार से मैं आत्महत्या के लिए कई बार कोशिश किया। मैं करीब बीस कलीसिया में गया, लेकिन मुझे कोई आजाद नहीं मिला, मुझे कुछ आराम नहीं मिला, पर अभी मुझे आराम मिल रहा है। आज परमेश्वर मुझे छुटकारा दिया। मैं यीशु के लिए जीना चाहता हूँ।
मेरा नाम शैलजा है। मेरे पति का नाम मोहन है। हमारी शादी को 10 साल हो गए, लेकिन फिर भी बच्चे नहीं हैं। आंसू बहाकर प्रार्थना करते थे। पिछले साल जनवरी में पास्टर स्टीफन पॉल जी ने प्रार्थना करी थी, तो पास्टर जी ने कहा कि अगले साल ही आपके घर में झूला होगा। जिसको बच्चे नहीं हैं वो एक हाथ परमेश्वर की ओर करके दूसरा अपने गर्भ पर रखिए और मिलकर प्रार्थना करने के लिए कहा। स्टीफन पॉल जी ने कहा, जो बहनें खड़ी हैं वो अपने गर्भ पर हाथ रख के लोरिया गाइए।
मुझे तो शर्म आ रही थी, इसलिए मैंने दो बार लोरिया गाई ला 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 करके। तो मार्च के महीने में परमेश्वर ने मुझे बेटी से आशीषित किया। मैं वहाँ पर खड़ी थी, तब मैं अपने आप पर नियंत्रण नहीं कर पाई। मेरे हाथ पैर कांप रहे थे और मैं अपने आप पर नियंत्रण नहीं कर पा रही थी। मेरी आंखों से आंसू बहे जा रहे थे। जब मैं आगे आई तो मैंने महसूस किया तो लगा कि यीशु प्रभु मुझे आशीषित कर रहे हैं। मेरा शरीर पूरा ठंडा पड़ गया था। मैं बहुत आनंदित हूँ। जब मैं प्रार्थना कर रही थी तो मेरी जीभ घूमने लगी और मैं अनजान भाषा बोलने लगी। आज मैं बहुत।